Hello students, welcome again to learn with dritiman. Rajasthan के इतिहास में टेंथ क्लास का चैप्टर नंबर फाइव हमने लास्ट वीडियो में राजस्थानी चित्रकला की जितनी भी विभिन्न शैलियां थीं वो हमने कंप्लीट कर ली थी। आज हमारा टॉपिक है चैप्टर नंबर फाइव में ही लोक कला और आज आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। चलिए देखते हैं इंपॉर्टेंट चीज इसमें क्या है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो लगभग सभी कंपटीशन एग्जाम में आता है जो भी राजस्थान के एग्जाम होते हैं। आम इंसान के द्वारा बिना किसी तामझाम व प्रदर्शन से जब अपनी स्वाभाविक कलाकारी को चित्र, संगीत, नृत्य आदि के रूप में पेश किया जाता है तो वो क्या कहलाती है? लोक कला कहलाती है। वास्तव में लोक कला ही संस्कृति की वास्तविक वाहक और प्रस्तुतकर्ता होती है। तो लोक कला जो है वो क्या है? तो समझिए, लोक यानी वहां के लोग और लोगों के द्वारा वहां दिखाई गई बिना किसी तामझाम और प्रदर्शन के, जैसा वो रह रहे हैं एज it is वैसा ही दिखाना अपनी संस्कृति को, तो वो कहलाती है लोक कला। चलिए देखते हैं कौन-कौन सी लोक कलाएं हैं राजस्थान की। सबसे फर्स्ट है सांझी। तो सांझी क्या होता है? देखिए इसमें क्या होता है, कुमारी कन्याएं होती हैं वो पंद्रह दिन तक क्या करती हैं, पूजा करती हैं। ठीक है, किस तरीके से करती हैं? सांझी दशहरे से पूर्व श्राद्ध पक्ष में बनाई जाती है। कुंवारी कन्याएं सफेदी पुती दीवारों पर पंद्रह दिन लगातार गोबर से आकार उकेरती हैं, यानी कुछ ना कुछ क्या करती हैं, ड्रॉ करती हैं, आकार बनाती हैं और उनका फिर क्या करती हैं, पूजन करती हैं। ठीक है, तो ये याद रखना है, सांझी के बारे में पूछा जाता है। दशहरे से पूर्व श्राद्ध पक्ष में बनाई जाती है और कुंवारी कन्याओं द्वारा सफेद पुती दीवारों पर पंद्रह दिन तक लगातार गोबर से आकार उकेर कर पूजा की जाती है। इसे सांझी, संझूली, सांझुली, सिंझी, सांझ के हांजी, हांजिया, इन सभी नामों से भी जाना जाता है। तो कई बार अगर एग्जाम में सांझी ना पूछकर और हांजी आ जाए या हांजिया आ जाए तो याद रखना है बात किसकी हो रही है, सांझी की। कन्याएं गोबर से रेखाओं को उकेर कर उनमें कांच के टुकड़े, मोती, चूड़ी, कौड़ी, पत्थर, पंख, कपड़ा, कागज, लाख, फूल, पत्तियां आदि के प्रयोग द्वारा एक दमकती हुई रंगीन चित्राकर्षक आकृति बनाती हैं। ठीक है, तो वो उसे बहुत अधिक सुंदर बनाने के लिए इन सभी चीजों का यूज करती हैं। सांझी को माता पार्वती का रूप मानकर अच्छे वर घर की कामना के लिए कन्याएं पूजन करती हैं। तो ये कुमारी कन्याओं द्वारा पूजा होती है।
माता पार्वती का रूप मानकर अच्छे वर की कामना के लिए कन्याओं द्वारा पूजा की जाती है। पहले दिन से दसवें दिन तक एक या दो प्रतीक ही प्रतिदिन बनाए जाते हैं, किंतु अंतिम पांच दिन बहुत बड़े आकार में सांझी की रचना की जाती है, जिसे संझिया कोट कहते हैं। पहले दिन सूर्य, चंद्रमा, तारे, दूसरे दिन पांच फूल, तीसरे दिन पंखी, चौथे दिन हाथी सवार, पांचवें दिन चौपड़, छठे दिन स्वास्तिक, सातवें दिन घेवर, आठवें दिन ढोलक या नगाड़े, नौवें दिन बंदनवार व दसवें दिन खजूर का पेड़ बनाया जाता है। आखिरी पांच दिन संझा कोट में बीचों बीच सबसे बड़े आकार में सांझी माता व मानव, पशु पक्षी, प्रकृति आदि का चित्रण किया जाता है। तो यहाँ केवल बस इतना ही याद रखना है कि सांझी जो है वो कुंवारी कन्याओं द्वारा पूजन किया जाता है पार्वती माता का रूप मानकर, और क्या करती हैं, गोबर से आकार उकेरती हैं। पंद्रह दिन तक लगातार पूजा की जाती है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिए मानड़ा। ठीक है, मांडना। मांडने दीवारों को अलंकृत करने के लिए बनाए जाते हैं। घर की दहरी, चौखट, आंगन, चबूतरा, चौक, घड़ा रखने का स्थान, पूजन स्थल आदि पर ये मांडने अंकित किए जाते हैं। तो सभी ने अपने घरों के बाहर या घर के अंदर भी दीवारों पर ये देखे होंगे। विवाह पर गणेश जी, लक्ष्मी जी के पैर, स्वास्तिक आदि के साथ ही गलीचा, मोर मोरनी, गमले, कलियां, बंधनवार, बच्चे के जन्म पर गलीचा, फूल, स्वास्तिक, रक्षाबंधन पर श्रवण कुमार, गणगौर पर गुणों का जोड़, घेवर, लहरिया, तीज पर भी घेवर, लहरिया, चौक, फूल बगीचा आदि विशेष रूप से बनाए जाते हैं। यदि कोई तीर्थ यात्रा करके सकुशल घर लौट आता है तो इस खुशी में पुष्कर पेड़ी तथा पथवारी मानी जाती है। मानणों में त्रिकोण, चतुष्कोण, षटकोण, अष्टकोण, व्रत आदि आकृतियां भी बनाई जाती हैं। ये मांडणी अत्यंत सरल होते हुए भी अमूर्त व ज्यामिति शैली का अद्भुत सम्मिश्रण है। तो यहाँ पर तो कुछ भी आपको याद नहीं करना है, आपको पता है मांडना क्या होता है। सभी ने अपने घरों में दीवारों पर जो है वो ये देखे हैं। अगला है फड़। भीलवाड़ा के शाहपुरा कस्बे में छीपा जाति के जोशी चितेरों, चितेरों क्या होता है देखिए, तद्भव है ये चितेरों, किससे बना है, चित्रकार से, द्वारा पट्ट चित्रण किया जाता है, जिसे राजस्थानी भाषा में फड़ कहा जाता है। भीलवाड़ा निवासी श्री लाल जोशी इस शैली के प्रमुख चित्रकार हैं। अब फड़ क्या होती है, फड़ देखिए, जैसा कि ये चित्र में दिखाया जा रहा है पाबू जी की फड़। तो ये कपड़ा होता है जिसमें किसी की जीवनी जो होती है स्टार्टिंग से एंड तक जो है वो उकेरी जाती है। ठीक है।
तो यहाँ पर ये जो दो लाइनें हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि फड़ जो है वो भीलवाड़ा के शाहपुर कस्बे में छीपा जाति के जोशी चितेरों द्वारा पट चित्रण किया जाता है। इसे ही राजस्थानी भाषा में फड़ कहा जाता है और भीलवाड़ा निवासी श्रीलाल जोशी इस शैली के प्रमुख चित्रकार हैं। फड़ भोपों के लिए निर्मित की जाती है। ये भोपे फड़ को लकड़ी पर लपेटकर गांव-गांव जाकर पारंपरिक वस्त्रों में रावण हत्ता जंतर वाद्य यंत्र की धुन के साथ कदम थिरकाते हुए इसका वाचन करते हैं। ठीक है, तो फड़ जो है वो बांची जाती है रावण हत्ता और जंतर वाद्य यंत्र की धुन के साथ। यह लोक नाट्य, गायन, वादन, मौखिक साहित्य, चित्रकला, लोक धर्म इसका एक अनूठा संगम है। इसमें लोक देवताओं के जीवन के अनेक प्रसंगों, उनसे संबंधित चमत्कारों को चित्रित किया जाता है। चित्रों में प्रमुखाकृति को सबसे बड़ा बनाया जाता है, अन्य आकृतियां उसके अनुपात में कहीं छोटी बनाई जाती हैं। तो जो सबसे प्रमुख है उनको तो बड़ा बनाया जाता है, बाकी आकृतियों को छोटा बनाया जाता है। तो लोक देवताओं के लिए फड़ जो है वो रची जाती है। ठीक है, उनके जितने भी प्रसंग होते हैं जीवन से संबंधित उसमें वो उकेरे जाते हैं। रंगों का प्रतीकात्मक प्रयोग भावों की अभिव्यक्ति में सहायक है। जैसे देवियां नीली, देव लाल, राक्षस काले, साधु सफेद या पीले और सिंदूरी व लाल रंग शौर्य व वीरता के प्रतीक हैं। तो देखिए यहाँ पर जैसा देख रहे हैं तो यहाँ पर छोटा छोटा सा है, आपको दिखाई कम ही देगा। तो देखिए देवियां जो हैं वो तो नीली दिखाई देंगी, देव जो हैं, देवता जो हैं वो लाल दिखाई देंगे, राक्षस जो हैं जो काले काले से दिख रहे हैं ये राक्षस दिखाई देंगे, और इसके अलावा साधु जो हैं वो सफेद और पीले। ठीक है, फड़ के लिए सर्वप्रथम मोटे हथकते दो सूती कपड़े, रेजी या रेजा, इन पर गेहूं या चावल के मांड में गोंद मिलाकर कलफ लगाया जाता है। सतह तैयार होने पर उसे घोट कर समतल किया जाता है। इस पर पांच या सात रंगों से चित्रण किया जाता है। रंगों में गेरू, हिरमिच, जंगाल, हरताल, प्योड़ी, सिंदूर, हिंगुल, काजल, चूना व नील आदि का प्रयोग किया जाता है। सर्वप्रथम सिंदूरी रंग शरीर में, फिर हरा और लाल रंग कपड़ों में, भूरा वास्तु निर्माण में एवं अंतिम रेखाएं केवल काले रंग से की जाती हैं। तो जो अंतिम रेखाएं होती हैं जो कि बिल्कुल किनारा जो होता है वो काले रंग से किया जाता है। और ये देखिए कपड़े जो हैं वो लाल और हरे होते हैं और जो फेस होता है, फेस यानी कि जो शरीर होता है उस पर सिंदूरी रंग जो है वो किया जाता है।
अगला है पाने। राजस्थान में विभिन्न उत्सवों व त्योहारों पर देवी देवताओं के कागज पर बने चित्र पाने प्रतिष्ठापित किए जाते हैं। तो देखिए पाने क्या होते हैं, जैसा कि हम लोग दीपावली पर देखते हैं कि गणेश जी और लक्ष्मी जी के पान के पत्तों के आकार में हमें मिलते हैं बाजार में, तो वो क्या होते हैं, पाने ही होते हैं। कागज पर चित्र जो है वो बनाए जाते हैं देवी देवता के, ठीक है। दीवाल चित्रों के विकल्प के रूप में इन पानों का प्रचलन हुआ है। सस्ते होने के कारण ग्रामीण जन इन्हें खरीदकर समय अनुसार प्रयुक्त करते हैं। राजस्थान में गणेश जी, लक्ष्मी जी, रामदेव जी, गोगा जी, श्रवण कुमार, तेजा जी, रामकृष्ण, शिव पार्वती, धर्मराज, देवनारायण जी, श्रीनाथ जी, नृसिंह आदि के पाने प्रचलित हैं। श्रीनाथ जी का पाना इनमें सर्वाधिक कलात्मक है क्योंकि इसमें 24 श्रृंगारों का चित्रण होता है, ठीक है। तो पाने क्या होते हैं याद रखना है, देवी देवताओं के कागज पर बने चित्र पाने कहलाते हैं। अगला है कांवड़। कांवड़ के बारे में आप लोग भी जानते हैं। कांवड़ बनाना चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव के खेरादियों का पुश्तैनी व्यवसाय है। यहाँ के पारंपरिक कलाकार मांगीलाल मिस्त्री ने अपनी कांवड़ परंपरा को सुरक्षित रखते हुए कई नए प्रयोग किए। इनकी बनी कांवड़ें देश विदेश में कई संग्रहालयों की शोभा बढ़ा रही है। कांवड़ जनजीवन की धार्मिक आस्थाओं और विश्वासों से जुड़ी है, इसलिए इनका वाचन श्रवण कर लोग श्रद्धा विभूत हो जाते हैं और मनमाना दान करते हैं। तो कांवड़ जो है वो किनका व्यवसाय है? कांवड़ बनाना। चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव में कांवड़ जो है वो बनाई जाती है। यहाँ का यह पुश्तैनी व्यवसाय है और यहाँ के जो पारंपरिक कलाकार हैं वो है मांगीलाल मिस्त्री। कांवड़ एक क्या होती है, लकड़ी की मंदिर नुमा कलाकृति होती है जिसमें कई द्वार बने होते हैं। सभी द्वारों या कपाटों पर चित्र अंकित रहते हैं। कथा वाचन के साथ साथ ये कपाट खुलते जाते हैं। अंत में राम, लक्ष्मण, सीता जी की मूर्तियां दर्शित होती हैं। कांवड़ लाल रंग से रंगी जाती है और इसके ऊपर काले रंग से पौराणिक कथाओं का चित्रांकन किया जाता है। और इनमें चित्रांकन किसका होता है? महाभारत, रामायण, कृष्ण लीला के विभिन्न चरित्र और घटनाओं का विवरण होता है। साथ ही शनि, हनुमान, ब्रह्मा, लक्ष्मी, गरुड़, लोक देव देवताओं जैसे पाबूजी, रामदेव जी, हरिश्चंद्र, गोपीचंद्र, भरथरी को कथानुसार कावड़ में चित्रित करते हैं, ठीक है। तो कावड़ हमने देखा, कावड़ पूछा जाता है कि ये किसकी बनी होती है, ये लकड़ी की मंदिरनुमा आकृति के रूप में ये बनी होती है।
और कावड़ लाल रंग से रंगी जाती है और काले रंग से जो कथाएं होती हैं, पौराणिक कथाएं, इनका चित्रांकन किया जाता है। चित्तौड़गढ़ जिले के बस्सी गांव, यहाँ के लोगों का ये पुश्तैनी व्यवसाय है कावड़, इसको बनाना, और इसके पारंपरिक कलाकार हैं मांगीलाल मिस्त्री। क्या आप जानते हैं? चलिए इसको भी देख लेते हैं फटाफट से। पशुओं के शरीर पर भी विविध प्रकार की आकृतियों के बड़े कलात्मक दाग दिए जाते हैं। ये दाग चुराए गए पशुओं की शिनाख्त के अतिरिक्त सामान्य पहचान के लिए भी दिए जाते हैं। दागने की यह क्रिया अटरेना, अटेरना तथा दाग के निशान गोडलिया कहलाते हैं। पशुओं के ये चिन्ह कहीं जाति विशेष के, कहीं अंचल विशेष के, तो कहीं विशिष्ट राजघराने के प्रतीक हैं। दागने के इन चिन्हों में प्रकृति के विविध उपादान, धार्मिक आस्थाओं के प्रतीक चिन्ह, मानव आकृतियों, विविध कृषि उपकरण, दैनिक आवश्यकता की वस्तुओं के विभिन्न आंकों का समावेश मिलता है। ये दाग लोहे के सरिये, मिट्टी की ढकनी, लोहे पीतल के अक्षर तथा किसी वृक्ष विशेष की डाली को गर्म कर दागे जाते हैं। तो ये गोडलिया जो है, जो दाग होते हैं, दागे जाते हैं, उनके निशानों को ही गोडलिया कहा जाता है। ठीक है, तो देखिए बस इतना याद रखना है कि जो दागने की क्रिया होती है उसे अटेरना तथा दाग के निशान को गोडलिया जो है वो कहा जाता है। और ये किस पर दागे जाते हैं? पशुओं के शरीर पर। चलिए नेक्स्ट देखिए मेहंदी। तो यहाँ मेहंदी के बारे में तो आप सभी जानते हैं। राजस्थान में मेहंदी प्राचीन काल से प्रचलन में ही है। स्त्रियां बालिकाएं तुलिका से हाथों में मेहंदी के बारीक मानने मंडती हैं। सोजत व मालवा की मेहंदी, मेहंदी कहाँ की प्रसिद्ध है? सोजत और मालवा की मेहंदी मारवाड़ में बहुत प्रसिद्ध है। मेहंदी स्त्रियों द्वारा विवाह, सगाई, बच्चे के जन्म, विविध पूजन, शुभ कार्यों में लगाई जाती है। मेहंदी में विभिन्न प्रकार के अलंकरण बनाए जाते हैं। इनमें दिवाली पर पान, हटड़ी की भांत, शंख, पगल्या यानी लक्ष्मी जी के पैर, सोलह दीपक, सुदर्शन चक्र, मकर संक्रांति पर घेवर, बीजड़ी, करवा चौथ पर छबड़ी, स्वास्तिक, रक्षाबंधन पर लहरिया, चीख, शादी पर तोरण, कैरी, सिंघाड़ा, स्वास्तिक, कलशफूल, ये सभी प्रमुख होते हैं। तो यहाँ पर केवल एक ही लाइन याद रखने के लिए एग्जाम के लिए है कि मेहंदी जो है वो कहाँ की प्रसिद्ध है, तो वह है मारवाड़ में सोजत और मालवा की मेहंदी बहुत प्रसिद्ध है। नेक्स्ट देखिए गोदना। शरीर को सुसज्जित करने की दृष्टि से गोदना गुदवाने की परंपरा का विकास हुआ है, जो कि आजकल देखिए लड़कों लड़कियों में ये थोड़ा फैशन है कि वो जिसे पसंद करते हैं, जिस चीज की आग, जो भी आकृति होती है जो उनको पसंद आती है वो गुदवाते हैं। किसी तीखे औजार से शरीर के ऊपर की चमड़ी खोदकर उसमें काला रंग भरने से चमड़ी में पक्का निशान बन जाता है, जिसे गोदना कहते हैं। आदिवासी लोगों में गोदने गुदवाने का अधिक चाव रहा है। पर्याप्त धन व आभूषणों के अभाव में।
शरीर के विविध अंगों पर गोदने गुदवाकर भी अपनी सौंदर्य भावना को संतुष्ट करते हैं। स्त्रियां ललाट पर चांद, तिलक, आड़ गुदवाती हैं। आंखों को तीर के समान पैनी दर्शाने हेतु नीचे पलक के साथ शार्य गुदवाती हैं। धार्मिक प्रतीक जैसे राम, लक्ष्मण, सीता, हनुमान, स्वास्तिक, कलश, ओम, त्रिशूल, पशु पक्षी, फूल पत्ती, वृक्ष दैनिक कार्यों में काम आने वाली वस्तुएं जो गुदवाई जाती हैं। तो यहाँ पर तो इम्पोर्टेंट नहीं है। नेक्स्ट देखिए कोठियां। ग्रामीण क्षेत्रों में भंडारण हेतु कलात्मकता कोठियां निर्मित की जाती हैं। कोठियां चिकनी मिट्टी की सहायता से बनाकर उन पर विभिन्न प्रकार के जाली, झरोके, कंगूरे, देवी देवता, जीव जंतु, बैल बूटे तथा मांडड़े उभारे जाते हैं। इन कोठे कोठियों में अन्न के अतिरिक्त दैनिक उपयोग में आने वाली वस्तुएं जैसे घी, दूध, दही आदि रखे जाते हैं। तो गांव में क्या होता है, कोई भी चीज जो लंबे टाइम तक रखी जाती है तो उसके लिए कोठियां जो हैं वो बनाई जाती हैं। ठीक है, आप लोगों ने भी अपने गांव में देखा होगा कि चिकनी मिट्टी की सहायता से इसे बनाया जाता है। जो अनाज वगैरह होते हैं वो रखने के लिए बनाई जाती है और कई लोग जो होते हैं इसमें जाली झरोके जो हैं वो भी बनवाते हैं और डिजाइनें जो हैं वो भी बनाई जाती हैं। ठीक है, तो वो होती है कोठियां। नेक्स्ट है व्हील। पश्चिमी राजस्थान के ग्रामीण अंचलों में व्हील रखने की परंपरा पुराने घरों में सर्वत्र दिखाई देती है। व्हील क्या होती है? बांस की पतली पतली खपच्चियों को धागे से बांधकर घोड़े की लीद मिली चिकनी मिट्टी से बनाई जाती है। यह व्हील विभिन्न आकार प्रकार के खाने के लिए होती है। इसे सुंदर बनाने के लिए इसमें कई छोटे छोटे गवाक्ष, जालियां, कंगूरे बनाए जाते हैं। इन पर छोटे छोटे कांच चिपकाए जाते हैं। इनमें दैनिक उपयोग की वस्तु, बर्तन आदि सजाए जाते हैं। जैसलमेर क्षेत्र में एक से बढ़कर एक सौंदर्यपूर्ण व्हील देखने को मिलती है। तो व्हील जो है सबसे ज्यादा फेमस है जैसलमेर की। ठीक है, किससे बनाई जाती है ये? ये बांस की पतली पतली खपच्चियों को धागे से बांधकर घोड़े की लीद मिली चिकनी मिट्टी से बनाई जाती है। नेक्स्ट देखिए, चैप्टर जो है वो कंप्लीट हो गया है। देखिए कठपुतली, धागों की सहायता से काष्ठ यानी लकड़ी से बनी पुतलियों, कठपुतलियों का कमाल देखते ही बनता है। धागा पुतली शैली राजस्थान की देन मानी जाती है। सिंहासन बत्तीसी, पृथ्वीराज संयोगिता और अमर सिंह राठौर जैसे खेल इन्हीं कठपुतलियों के द्वारा गांव-गांव में, घर-घर में दिखाए जाते हैं। सन 1965 में रोमानिया में आयोजित तृतीय अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली समारोह में उदयपुर के भारतीय लोक कला मंडल के कलाकारों ने राजस्थान की इस कला में विश्व का प्रथम पुरस्कार प्राप्त कर तहलका मचा दिया था। ठीक है, याद रखना है कब मचाया था, 1965 में रोमानिया में जब तृतीय अंतर्राष्ट्रीय कठपुतली समारोह मनाया गया तो उदयपुर के भारतीय लोक कला मंडल के कलाकारों ने यहाँ पर प्रथम स्थान जो है वो प्राप्त किया था विश्व के अंदर। किसमें? कठपुतली में, ठीक है। तो कई बार देखिए चैप्टर की जो अंतिम लाइन आती है ना, तो वो भी क्वेश्चन जो है वो एग्जाम में आ जाता है। तो एक एक लाइन मैंने आपको पढ़ाई है, ऐसा मैंने बिल्कुल नहीं किया है कि आपको एक लाइन जो है वो छोड़ दी हो, अंतिम तक पढ़ना है, क्योंकि यहाँ से ये देखिए इंपॉर्टेंट लाइन है, ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। पूछा जा सकता है कि किस जिले के द्वारा विश्व का प्रथम पुरस्कार जो है कठपुतली में 1965 में प्राप्त किया गया था, तो याद रखना है उदयपुर, ठीक है। अब देखिए कुछ लास्ट में है अभ्यास प्रश्न, जिनको मैंने चैप्टर पढ़ाया है, तो अब आपकी बारी है, आपको बहुत अच्छे से ऑप्शन दिए हुए हैं, इनको यहाँ पर भी सॉल्व करिए। क्वेश्चन आपको कहीं भी मिलते हैं, कैसे भी मिलते हैं, आप उनको सॉल्व किया करिए। प्रैक्टिस जितनी ज्यादा होती है चीजें उतनी ही ज्यादा क्लियर होती हैं। पिछवई चित्रांकन किस चित्रशैली की विशेषता है, तो आप बताएंगे किशनगढ़ की, बूंदी की, कोटा की या नाथद्वारा की। नेक्स्ट देखिए कि बणी ठणी किस चित्रशैली से संबंधित है, ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में तो आ भी चुका है, ये किशनगढ़ शैली से संबंधित है, ठीक है। किशनगढ़, कोटा, मारवाड़ या चावंड, तो आंसर है किशनगढ़ शैली। जमुना दास, छोटेलाल, बक्साराम, नंदलाल चित्रशैली चित्रकला की किस शैली से संबंधित है, तो हमने बहुत अच्छे से देखा है, झालावाड़, अलवर, बीकानेर या मारवाड़, तो किस चित्र शैली से संबंधित है, तो यहाँ पर देखिए आंसर क्या है, अलवर शैली, ठीक है। जयपुर राज्य के उस कारखाने का नाम बताइए जहां कलाकार चित्र और लघु चित्र बनाते थे, तो हमने देखा था तोसा खाना, सु, सुतर खाना, सूरत खाना, जवाहर खाना, तो क्या था, सूरत खाना, ठीक है। नेक्स्ट देखिए पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली कौन सी है। कितना अच्छे तरीके से मैंने ये डिफाइन किया था जब मैंने विशेषताएं बताई थी, कुछ अहम कुछ खास विशेषताएं जो कि उस शैली की होती थी, ठीक है। तो ये आप बताएंगे बूंदी शैली, जयपुर शैली, चावंड शैली या देवगढ़ शैली। तो जो फर्स्ट क्वेश्चन है कि पिछवई चित्रांकन किस चित्र शैली की विशेषता है, आपको बताना है। पक्षियों को महत्व देने वाली चित्रशैली कौन सी है इन चारों में से, बूंदी शैली, जयपुर शैली, चावंड शैली या देवगढ़ शैली। नेक्स्ट अभी हमने देखा सांझी के बारे में, सांझी का संबंध किस देवी से है, सीता, उषा, दुर्गा, पार्वती। तो हमने देखा कि पार्वती। फड़ वाचन का कार्य कौन करते हैं, तो कौन करते हैं, भोपे करते हैं, कालबेलिया, बंजारे या सरगड़े। तो हमने देखा अभी, बिल्कुल अभी ही हमने इस चीज को पढ़ा था। मांगीलाल मिस्त्री की प्रसिद्धि का क्षेत्र है रावण हत्ता, पुंगी, कांवड़ या सहनाई। तो इसका आंसर क्या था, इसका था कांवड़, ठीक है, कांवड़ था।
मांगीलाल मिस्त्री कावड़ से संबंधित हैं। फड़ से संबंधित श्रीलाल जोशी किस जिले के निवासी थे? तो फड़ का बिल्कुल अभी ही पढ़ा है, देखिए आपको याद रहना चाहिए। श्रीलाल जोशी के बारे में हमने देखा था, भीलवाड़ा। सोजत किसके लिए प्रसिद्ध है? तो किसके लिए प्रसिद्ध था? किसके लिए? गुड़ के लिए प्रसिद्ध था, कंबल के लिए, कावड़ के लिए या मेहंदी के लिए? तो मेहंदी के लिए प्रसिद्ध था। इससे पहले दो क्वेश्चन जो है उनके आंसर आपको देने हैं। तो अति लघु जो है उनको भी देखिएगा। चित्रशाला का परिचय दीजिए, चित्रशाला क्या है, बूंदी शैली की दो विशेषताएं क्या हैं, राजस्थान में उपलब्ध सर्वाधिक प्राचीन चित्रित ग्रंथ कौन सा है, ये भी हमने देखा चैप्टर में। निसारदीन कौन था, पिछवाइयां जो हैं वो क्या होती हैं, ये भी हमने बहुत अच्छे से देखा। सुमेलित करिए, लोक कला है, यहाँ संबंधित सामग्री है। पानी जो है किस पर, लकड़ी पर, रंग, कपड़ा या कागज? तो पाने जो है वो किस पर, कागज पर, ठीक है, ये हमने देखा था। फड़ जो है वो किस पर बना उकेरी जाती है, कपड़ा, ठीक है। फड़ जो है वो कपड़े से संबंधित है। मानड़ा जो है वो किससे संबंधित है, रंग से संबंधित है। और कावड़ जो है वो काष्ठ, लकड़ी से संबंधित है, ठीक है। सांझी पूजा किस समय की जाती है? तो ये हमने देखा था, ये कब की जाती है, दशहरे के बाद, शायद यही हमने पढ़ा था। गोडलिया से आप क्या समझते हैं, सारिया से आप क्या समझते हैं, मांडड़ा के चार विषयों के नाम लिखिए। सांझी पूजा कितने दिनों तक की जाती है, हमने देखा था, जिनके आंसर जो है आपको क्वेश्चन देखते ही याद हो गए होंगे, पंद्रह दिन तक। पाने क्या होते हैं हमने देखा, पाने अभी हमने यहाँ पर भी देखा, कागज पर जो भी भगवान होते हैं उनके चित्र बनाए जाते हैं। विभिन्न उत्सवों पर इनको क्या खरीदा जाता है, पूजा होती है। ग्रामीण अंचल में कोठियां किस उपयोग में होती हैं, तो इसका आंसर तो आप सभी जानते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन जो है इनको भी सॉल्व करिएगा, क्योंकि यहाँ से प्रश्न जो है वो भी आपके एग्जाम में देखने को मिलेगा। देखिए चैप्टर से संबंधित कुछ भी होता है वो वहीं के वहीं आपको सॉल्व करना चाहिए, ताकि आपको ये चीजें जो याद रह सके। चैप्टर पढ़ने के बाद इससे संबंधित जो क्वेश्चन होते हैं उनको भी आप लगाइएगा। वीडियो जैसे ही आता है आप इस चैप्टर को पढ़ें उसी दिन, और उसी दिन आप इनके क्वेश्चन आंसर जो है वो सॉल्व करें, जिससे ये पता लग जाता है कि आपको कितनी चीजें जो हैं वो कितना समझ में आई और कितनी याद नहीं है, उनको आप हाईलाइट कर लें, जिससे कि अंतिम टाइम में आप केवल उन्हीं चीजों को देख पाएं। तो ये होती है तैयारी करने का बहुत ही अच्छा तरीका। तो देखिए, क्योंकि हम जब स्कूल टाइम में थे तो स्कूल टाइम में क्या करते थे, हमारे जो टीचर होते थे वो हमको एक चैप्टर पढ़ाते थे, उससे संबंधित प्रश्न करवाते थे और उसके बाद हमें क्या दिया जाता था, होमवर्क दिया जाता था। तो इस तरीके से जब हमारा test होता था, क्लास test होता था, तो हम उस चीज़ को बहुत अच्छे से याद कर, करते थे और हम test देते थे। तो इस तरीके से चैप्टर पढ़ने के बाद खुद चैप्टर पढ़ें, क्वेश्चन आंसर लगाएं और फिर अंत में देखें हमने कौन सा आंसर जो है वो आता है और हमें कौन सा आंसर नहीं आता है। जो नहीं आता है उन्हें आप हाईलाइट करके रखिए। चलिए मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट चैप्टर के साथ। Thank you.